अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में chicken cutlet की रेसिपी शेयर करी। आप इसे chicken cutlet कहे या फिर chicken Russian kabab कहे, जो भी है बहुत ही काफ़ी मज़े के और टेस्टी ये बन करके तैयार होते हैं। मैं आपको बताऊंगी कि आप कम से कम चिकन में ढेर सारे कटलेट किस तरह से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो ज़रूर से वीडियो को पूरा देखिए, इसे स्किप ना करिए। चलिए आइए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं।
उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए, साथ ही में जो बेल आइकॉन है उसे ऑल पे प्रेस करिए, जिससे कि आने वाली मेरी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।
सबसे पहले हम एक बर्तन में तीन tbsp oil को गरम कर लेंगे। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसके अंदर हाफ टी स्पून शाहजीरा डालेंगे और इसे दो सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। जब ये फ्राई हो जाए तो हम इसके अंदर वन tbsp अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, हाफ टेबल स्पून हरी मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे। मिर्ची इसमें आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अदरक लहसुन की स्मेल ख़त्म हो जाए उतना हमें इसे पका लेना है यहाँ पे इस तरह से। जब ये अच्छे से इस तरह से फ्राई हो जाए तो हम इसके अंदर गाजर और shimla mirchi डाल देंगे। दो medium size के गाजर ली थी और तीन मीडियम तीन medium size की shimla mirchi है। इसे मैंने बारीक चॉप कर ली थी। इसे डाल के अच्छे से मिक्स करके दो तीन मिनट के लिए हिलाते हुए इस तरह से पका लेंगे। ये देखिए ये हल्की सॉफ्ट हो जाए, हल्की सी बिल्कुल दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। उसके बाद में हम इसके अंदर नमक डाल देंगे। नमक इसमें आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दें और वन टीस्पून garam masala powder डालेंगे। इसे डालने के बाद में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दो तीन मिनट के लिए मिक्स कर लेंगे और उसके बाद में आ, एक कप मैंने यहाँ पे बॉईल करी हुई shredded chicken ले ली हूँ। एक कप है भर करके ये। इसे मैंने अदरक लहसुन और थोड़े से अदरक लहसुन और नमक में मैंने पानी के साथ में बॉईल कर ली थी। इसके पानी का सूप जो रहेगा उसका यूज़ हम आगे करेंगे। इसे अच्छे से दो तीन मिनट मिक्स करने के बाद में मैंने यहाँ पे medium size के बॉईल करे हुए आलू को मैश कर ली थी और उसे डाल दी हूँ। इसे डालने के बाद में भी आज चिकन विकन के साथ में अच्छे से मतलब चिकन वगैरह के साथ में हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये मिक्स हो जाए तो मैंने यहाँ पे जो हमने चिकन का सूप बॉईल करे थे उसका जो सूप बचा था उसके अंदर मैंने चार tbsp मैदे को डाल करके इस तरह से इसका एक पेस्ट सा बना ली थी। ये डाल देंगे सारा यहाँ पे अभी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से maida हमारा कच्चा है, मतलब ये इसमें पक जाए उतना हमें इस तरह से इसे हिलाते हुए कंटिन्यू मिक्स करना है। ये देखिए जब ये पक जाएगा तो इस तरह से एक डो के फॉर्म में आ जाएगा। तो हमें इस तरह से इसे पका लेना है। जब ये अच्छे से पक जाएगा तो हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और गर्म ही रखेंगे। जब ये गर्म ही रहे तो हम इसके अंदर चार से पाँच मैंने यहाँ पे चीज़ स्लाइस डालती हूँ। आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो, मतलब जो भी आपको पसंद हो, और चीज़ की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हो। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गर्म रहने की वजह से ये अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाता है। ये देखिए इसे ठंडा होने रख देते हैं। और यहाँ पे मैंने एक अंडे को फेंट ली थी इस तरह से और इसी के साथ में जो सेवई होती है उसे मैंने बारीक हाथों से इस तरह से क्रश कर ली थी। ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पे कटलेट का जो मिक्सचर था वो भी अच्छे से ठंडा हो गया था, उसे भी मैंने एक प्लेट में निकाल ली। यहाँ पे हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इस तरह से जितनी क्वांटिटी का आपको बड़ा छोटा कटलेट बनाना वो हिसाब से इस तरह से इसका कटलेट का मसाला लेंगे और इसे एक अच्छा सा शेप दे देंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हमें इसमें शेप देना है। शेप आप कोई भी अपने पसंद का दे सकते हैं, मैं इस तरह से दे दीजिए या फिर आप इसमें राउंड शेप, मतलब जो भी आपको शेप पसंद हो वो दे दें इस तरह से। तो अब मैं इसको इसमें अंडे के इसमें डाल दूंगी, जो अंडे का मैं फेंट के रखे थे इसमें डीप करके फॉक की मदद से निकाल लेंगे और इसमें सेवई में डाल देंगे जो हमने क्रश करके रखे, उसे अच्छे से कोट कर लेंगे इस तरह से। इसकी साइड्स पे भी अच्छे से इस तरह से कोट करें, हर तरफ से इसे अच्छे से कोट कर लेना है हमें। ये देखिए इस तरह से। इसी तरह से अभी ये देखिए माशाल्लाह से बहुत अच्छे से ये बन करके रेडी हो गया है। तो इसी तरह से मैं अभी सारे बना करके रेडी कर लूँगी। ये देखिए यहाँ पे मैंने सारे कटलेट बना करके रेडी कर लिए। अगर आप इसे फ्रीज़ करना चाहते हैं तो इसे एक के ऊपर एक ना रखें, फैला करके फ्रीज़र में रखें। जब ये हार्ड हो जाए तो किसी भी ज़िप लॉक या एयर टाइट डब्बे में भर करके इसे थ्री वीक के लिए आराम से रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई को गर्म कर ली थी और उसके अंदर कटलेट डाल दी। वीडियो थोड़ी सी स्किप हो गई तो मैं आपको दिखा नहीं पाई। यहाँ पे मैंने सिंपली खाली कटलेट को फ्राई करने के लिए डाल दी। जब ये अच्छे से एक साइड से फ्राई हो जाएगी तो हम इसकी साइड को टर्न करते हुए इस तरह से पका मतलब फ्राई कर लेंगे। अंदर से हमारी सारी चीज़ें पकी हुई है, बस ऊपर से इस पर एक गोल्डन कलर आ जाना चाहिए। इस तरह से हिलाते हुए हमें इसे फ्राई करना है। ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो गए हैं। तो मैं यहाँ पर अभी इसे निकाल लूँगी। इसे निकाल करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमारे chicken Russian cutlet बन करके तैयार है, जो कि काफ़ी मज़े के और टेस्टी ये बन करके तैयार हुए हैं। मैं यहाँ पे आपको एक पीस तोड़ करके दिखा देती हूँ। ये देखिए ऊपर से कितने क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट गर्मा गर्म से कटलेट हमारे बन करके तैयार हुए। माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी ये बन करके तैयार होते हैं। इस रमज़ान में आप अपने घर में ज़रूर से बनाएँ, इसे ट्राई करें, अपने घर वालों को खिलाएँ, इंशाल्लाह सभी को बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए तो वन टाइम सब्सक्राइब करिए, साथ ही में जो बेल आइकॉन है उसे ऑल पे प्रेस करिए, जिससे कि आने वाली मेरी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए अल्लाह हाफिज़।